नमस्कार, स्वागत है आप सभी का News18 Madhya Pradesh Chattisgarh देख रहे हैं आप। मैं हूं अपर्णा मौजम। शुरुआत कर रहे हैं bjp की खबर के साथ, जहां lok sabha प्रत्याशियों की लिस्ट शाम तक आने की संभावना है। पहली लिस्ट में Madhya Pradesh से 20 से 24 प्रत्याशियों के नाम हो सकते हैं। Madhya Pradesh में lok sabha की 29 सीटें हैं और ये कहा जा रहा है कि पहली लिस्ट में 20 से 24 सीटों के उम्मीदवारों के नाम bjp डिक्लेयर कर सकती है। Madhya Pradesh की लिस्ट में फग्गन सिंह कुलस्ते का नाम होना तय है। वीडी शर्मा, ज्योतिरादित्य सिंधिया का नाम भी लगभग तय माना जा रहा है और साथ ही शिवराज सिंह चौहान जैसे दिग्गजों के नाम भी इस पहली लिस्ट में सामने आ सकते हैं। तो आज शाम तक आ सकती है lok sabha चुनाव के मद्देनजर bjp की पहली लिस्ट, जिस जहां इसमें 100 से 120 उम्मीदवारों के नाम हो सकते हैं। और Madhya Pradesh की बात करें तो एमपी के लिहाज से 20 से 24 सीटों के प्रत्याशियों के नाम bjp डिक्लेयर कर सकती है पहली लिस्ट के अंदर। पवन गौड़ हमारे सहयोगी दिल्ली से हमारे साथ लाइव जुड़ रहे हैं इसी खबर पर। पवन, क्या कह रहे हैं आपके सोर्सेज लिस्ट को लेकर?
देखिए, अब bjp अपनी जो पहली लिस्ट है वो जल्दी जारी करेगी। हालांकि उसमें आज आ पाएगी या कल आएगी उस पर यह कह, कह पाने वाली थोड़ा संशय है, लेकिन जल्दी ही मुझे लगता है कल तक bjp अपनी पहली लिस्ट जो है वो जारी कर देगी। अगर बात करें तो bjp अपनी पहली लिस्ट में जो है वो तकरीबन 100 से 150 नामों की घोषणा करेगी, जिसमें जो जिसमें बड़े चेहरे हैं, जैसे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की बात करें, गृह मंत्री अमित शाह की बात करें, रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह की बात करें, ऐसे चेहरों की घोषणा की जाएगी। उनके साथ साथ जो पिछले lok sabha चुनाव में जो कमजोर सीटें थी या हारी हुई सीटें थी, या जैसे कि Madhya Pradesh में और Chattisgarh में कुछ सीटों पर कुछ सांसदों को विधानसभा चुनाव लड़वा दिया गया था, उनकी सीटें जो खाली हो गई हैं, तो ऐसी सीटों पर पहले फेज में पहली जो लिस्ट होगी उसमें घोषणा की जाएगी और उसके बाद में धीरे धीरे जैसे जैसे चुनाव आगे बढ़ता जाएगा तो बाकी नामों पर भी घोषणा धीरे धीरे कर दी जाएगी। जिस तरह से आपने बताया कि लगातार जो है बहुत सारी सीटों पर मंथन हो चुका है, खुद तकरीबन 200 से ज्यादा सीटों पर bjp केंद्रीय चुनाव समिति की पहली जो बैठक हुई थी दो दिन पहले, उसमें मंथन हो चुका है। आगामी जो बैठक है वो 6 मार्च को होनी है, उसमें बची हुई जो तमाम जो राज्य है उनकी सीटों पर मंथन होना है। लेकिन अगर bjp की पहली लिस्ट की बात करें तो बहुत जल्दी ही bjp अपनी पहली लिस्ट जारी कर सकती है। संभवतः एक से एक से दो दिन के अंदर bjp अपनी पहली सूची जारी कर देगी।
और ये भी कहा जा रहा है कि शैलेंद्र चौहान भी हमारे साथ भोपाल से जुड़ चुके हैं। पवन, मैं आपका रुख करूंगी, लेकिन उससे पहले शैलेंद्र का भी रुख कर लेते हैं। शैलेंद्र, भोपाल में क्या गहमा गहमी है? पहली लिस्ट में कहा जा रहा है कि जो 150 नाम अनाउंस अगर किए जाते हैं तो भोपाल Madhya Pradesh के लिए भी 20 से 24 उम्मीदवारों के नाम की घोषणा हो सकती है।
भाजपा के लिए काफ़ी सेफ राज्य है और यहाँ के नामों को लेकर ज़्यादा अंतर्विरोध की स्थिति नहीं है, इसलिए माना जा रहा है कि पहली ही सूची में Madhya Pradesh के ज़्यादातर नाम आ जाएंगे और अभी तक करीब 20 से 24 नामों की सूची मानी जा रही है कि पहली सूची जो आएगी उसमें यही नाम रहेंगे और इन सबको लेकर एक्सरसाइज क्योंकि पूरी हो चुकी है, केंद्रीय चुनाव समिति की बैठक हो चुकी है, प्रदेश कोर कमेटी की बैठकें भी हो चुकी है, उसके बाद जो केंद्रीय चुनाव समिति बैठी थी तो सारे नामों पर लगभग सहमति बन चुकी है। और यहाँ पर जो बड़े नाम है, हम आपको बता दें कि कई ऐसे बड़े नाम इस बार चुनाव मैदान में एक बार फिर नजर आएंगे, जैसे कि पूर्व सीएम शिवराज सिंह चौहान हो, प्रदेश अध्यक्ष वीडी शर्मा हो, इसके अलावा ज्योतिरादित्य सिंधिया भी नजर आएंगे। तो ये सब वो बड़े नाम है जो कि इस बार चुनाव मैदान में नजर आएंगे और इनके नामों पर सहमति बन चुकी है। अब केवल यह है कि सूची कब आती है। और Madhya Pradesh में भोपाल में भी इसको लेकर काफी हलचल है। जैसा कि भोपाल lok sabha सीट की भी हम बात करें तो यहाँ पर जो सांसद हैं अभी प्रज्ञा ठाकुर, उनका टिकट कटना तय माना जा रहा है, उनकी जगह किसी ब्राह्मण चेहरे को मौका देने की बात सामने आई है। तो लगभग एक्सरसाइज पूरी हो चुकी है और एक या दो दिन में कभी भी सूची आ सकती है। ये आसार भी लगाए गए कि आज शाम को पार्टी की पहली सूची आएगी, उसमें Madhya Pradesh के काफी नाम शामिल होंगे।
जी पवन, मैं आपके पास आऊंगी। अब जो दिग्गजों के चेहरे भी आ सकते हैं पहली लिस्ट में सामने।
देखिए, अगर बात करें पहली लिस्ट की तो bjp जिस तरह से, क्योंकि पहली लिस्ट है bjp की, उसमें कई सारे बड़े नामों की घोषणा की जानी है, तो ऐसे में एक बड़े, बड़ा एक प्लेटफॉर्म तैयार किया जाएगा। बड़े किसी नेता, संभवतः bjp के राष्ट्रीय अध्यक्ष खुद जेपी नड्डा आके प्रेस कॉन्फ्रेंस करें और कॉन्फ्रेंस, प्रेस कॉन्फ्रेंस करके उस, उन सब लिस्ट की घोषणा करें। तो ऐसे में संभवतः यही माना जा रहा है कि bjp उसकी तैयारी अभी कर रही है। पहली लिस्ट में कितने नाम होने चाहिए, कितने कौन कौन सी सीटों की घोषणा की जाएगी, उन सब अब विषयों को लेकर एक फाइनल टच उस पहली सूची में दिया जा रहा है। तो संभवतः bjp जो है वो एक से दो दिन के अंदर अपनी पहली सूची की घोषणा कर देगी, जिसमें 100 से 150 नाम शामिल होने वाले हैं। मैंने जैसे कि बताया, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी समेत तमाम जो बड़े चेहरे हैं उनके नामों की घोषणा होनी है।
जी
तो ऐसे में bjp चाहेगी कि जब पहली लिस्ट उनकी जारी हो तो एक बड़ा इवेंट हो, बड़ा तर, बड़े घोषणा के तहत उनको जारी किया जाए, तो खुद bjp के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा उस लिस्ट को जारी कर सकते हैं।
हम्म
तो ऐसे में bjp अभी अपनी जो पहली लिस्ट है उसको फाइनल टच दे रही है। हालांकि धीरे धीरे जैसे चुनाव बढ़ता जाएगा और नामों की भी घोषणा जो है वो चुनाव के फेज वाइज मैनर में धीरे धीरे बढ़ती जाएगी, लेकिन पहली लिस्ट में जो है वो तकरीबन 100 से 150 नाम पूरे देश भर से bjp जारी कर देगी।
जी पवन, बहुत शुक्रिया आपका। शैलेंद्र, आपका भी शुक्रिया इस पूरी जानकारी के लिए। नजर बनाए रखिएगा, आगे भी हम आपसे अपडेट लेते रहेंगे। फिलहाल धन्यवाद।